गुड मॉर्निंग कल हमने पढ़ा कि जो अनुवांशिकी है, अनुवांशिकता के जनक के बारे में पढ़ा, जिसे अनुवांशिकता का जो जनक है वो मेंडल को कहा जाता है, जबकि जो मॉडर्न अनुवांशिकी है उसका जनक बेटसन को कहा जाता है। बेटसन ने ही सबसे पहले है वो genetic शब्द का है वो प्रयोग किया। अनुवांशिकता जैसे वंशागति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में लक्षणों का स्थानांतरण है वो वंशागति कहलाती है। विभिन्नता हमने दो प्रकार की पढ़ी, एक तो जो कायिक विभिन्नता है और एक जनिक विभिन्नता। कायिक विभिन्नता के अंतर्गत हमने बताया कि ये वंशागति नहीं होती, जबकि अनुजनिक विभिन्नता है उनमें वंशागति होती है। मेंडल की लाइफ के बारे में पढ़ा कि मेंडल ने चौंतीस विपर्यासी लक्षणों का बारे में बताया, लेकिन जो सात विपर्यासी लक्षण है उनके बारे में है। इन्होंने जो सात विपर्यासी लक्षण है वो इन्होंने लिए हैं, लेकिन इन्हें जीते जीत सफलता है वो नहीं मिली। इन्हें सफलता दिलाने वाले जो वैज्ञानिक थे हागो डी व्रीज जो कि हॉलैंड के थे, जो कार्ल कोरेंस जो कि जर्मनी के थे, एरिक वॉन सेरमेक जो ऑस्ट्रेलिया के वैज्ञानिक थे। इन्होंने अनुवांशिकता के है वो नियम दिए। अनुवांशिकता के नियम है law of dominancy, law of segregation, law of independent assortment है। इन्होंने जो नियम है वो दिए। मेंडल ने है वो मटर के ही पौधे का चुनाव की, क्यों किया है? हमने बताया कि इन जो बाइसेक्सुअल होता है यानी एक ही पुष्प में नर व मादा दोनों होते हैं। चौंतीस विपर्यासी लक्षण है वो आसानी से मिल गए। एक वर्षीय पौधा होता है मटर का, स्वपरागण और परपरागण दोनों होते हैं। मटर के पौधे वैकल्पिक लक्षण है वो मिलते हैं इसके अंतर्गत। और मेंडल ने सात प्रकार के जो विपर्यासी लक्षण हैं वो हमने कल देख लिए थे। एक बार हम वापस देखते हैं इन्हें कि जो इन किस किस प्रकार से मेंडल ने है वो लक्षण है वो लिए। इन्होंने बीज का आकार है वो लिया, गोल और झुर्रीदार बीज का आकार लिया। जो बीज का कलर इन्होंने लिया पीला और हरा बीज का कलर इन्होंने लिया। जो फूल का कलर है वो इन्होंने लिया बैंगनी और सफ़ेद कलर के फूल लिए, जिसमें जो बैंगनी है वो इन्होंने प्रभावी बताया, जो सफ़ेद है वो इन्होंने अप्रभावी यानी रिसेसिव बताया। जो बीज का जो आकार है वो गोल इन्होंने प्रभावी बताया, जबकि जो झुर्रीदार है वो रिंकल्ड है वो इन्होंने अप्रभावी बताया। सीड का जो कलर है पीला इन्होंने प्रभावी बताया, जबकि हरा है वो इन्होंने अप्रभावी बताया। फ्लावर कलर है बैंगनी है इन्होंने प्रभावी बताया, जबकि वाइट है वो इन्होंने अप्रभावी बताया। फली का आकार है वो इन्होंने एक आकार लिया, इन्होंने फूली हुई फली ली, एक ली सिकुड़ी हुई, सिकुड़ी हुई जो फली है वो इन्होंने अप्रभावी बताई, जबकि पॉड कलर है यानी कि फली का जो कलर है वो इन्होंने ग्रीन को बताया प्रभावी डोमिनेंट, जबकि येलो को बताया अप्रभावी रिसेसिव। जबकि जो फ्लावर पोजीशन है फूलों की जो स्थिति है वो इन्होंने बताई, एक अक्षीय बताई जो कि डोमिनेंट है, प्रभावी है, टर्मिनल बताई एक जो कि अप्रभावी है। प्लांट हाइट इन्होंने ली टोल और ड्राफ्ट ली इन्होंने, जो लंबा और बोना पौधा लिया जिसके अंतर्गत लंबे पौधे को इन्होंने प्रभावी बताया, जबकि जो बोना पौधा है उसे बताया अप्रभावी। यानी कि सबसे पहले हम प्लांट की हाइट के बारे में जान लेंगे। प्लांट फिर सबसे पहले बीज बोते हैं और दो दो बीज के हो गए, दो फ्लावर के, दो फ्लावर के हो गए और दो फली के आकार के हो गए, एक प्लांट हाइट का हो गया। इस टाइप से है वो हम याद रख सकते हैं। अब हम आगे बात करते हैं कि जो मेंडल की जो शब्दावली है उसके बारे में कि मेंडल ने किस प्रकार की जो शब्दावली है वो दी। जो एलिल एलिलोमॉर्फिक है वो एलिल या युग्म विकल्पी, जिसमें एक एक ही जीन के दो वैकल्पिक प्रकारों को एलील कहा जाता है। जैसे कि टी टी है तो टी एक टी और दूसरा टी, यानी टी एंड टी। जो टी है वो इन्होंने बताया कि ये एलील होते हैं। एलील जो वर्ड है उस शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया बेटसन ने और सो, सोंडर्स नामक जो वैज्ञानिक थे उन्होंने किया। दूसरा जो टर्म दिया इन्होंने होमोजाइगस दिया। होमोजाइगस है यानी समयुग्मकी, जिसमें द्विगुणित अवस्था, जिसमें दोनों अलील एक ही प्रकार के हो, यानी टी एक अलील बताया था हमने कि इसमें बोल रहा है कि दोनों अलील है वो एक ही प्रकार के हो, टी टी। जो दूसरा जो एलील बताया स्मॉल टी स्मॉल टी, यानी ये हो गए दोनों सेम हो तो होमोजाइगस, जब दोनों डिफरेंट हो तो हिट्रोजाइगस हो जाएंगे। दूसरा तीसरा जो टर्म है वो है हमारा कि विषम युग्मजी युग्मजी द्विगुणित अवस्था, जिसमें दोनों अलील अलग अलग प्रकार के हों, जैसे टी और टी दोनों यानी सेम हो तो होमोजाइगस, और जबकि डिफरेंट हो दोनों अलील है वो अलग अलग हो तो हम बोलेंगे कि हिट्रोजाइगस है। अब हम बात करते हैं जीनोटाइप और फिनोटाइप की। जीनोटाइप है किसी भी लक्षण के एलील के जोड़े का संकेत, यानी कि कोई भी लक्षण हो जैसे T T capital T small T दोनों जो स्मॉल टी स्मॉल टी दोनों टी। अब हम बात करते हैं फिनोटाइप की। फिनोटाइप है जो किसी भी लक्षण का बाह्य व आंतरिक जो भी रूप होता है, जैसे कि जो दृश्य के रूप में है वो बाह्य या आंतरिक जो दृश्य के रूप में हमें दिखाई देता है, जैसे कि लंबा पौधा, बोना पौधा, लाल या सफ़ेद जो भी है वो इसका फिनोटाइप हो जाएगा।
अब हम बात करते हैं डोमिनेंट्स की, यानी कि प्रभावी जो है वो किसे कहते हैं। प्रभावी जो समयुग्मजी अवस्था यानी होमोजाइगस कंडीशन, जिसके अंतर्गत मैंने क्या बताया था कि आपको दोनों जो जीन्स है वो समान अवस्था में हो, एलील है वो समान अवस्था में हो, जिसमें समयुग्मजी होमोजाइगस या हेट्रोजाइगस अवस्था में बाह्य रूप में दिखाई देते हैं, उसे कहते हैं टी या फिर आर। जो भी फर्स्ट एफ वन जो पीढ़ी में जो प्रभावी लक्षण होता है वो दिखाई देता है, उसे कहते हैं प्रभावी डोमिनेंट्स। दूसरा मैंने बताया कि रिसेसिव यानी अप्रभावी केवल होमोजाइगस अवस्था में बाह्य रूप में प्रकट होते हैं। होमोजाइगस अवस्था है उसके अंतर्गत बाह्य रूप में जो प्रकट होते हैं उसे कहते हैं रिसेसिव। विषम युग्मजी अवस्था में सुप्त रहते हैं, जैसे टी और स्मॉल are, जैसे स्मॉल टी और स्मॉल are है वो रिसेसिव करेक्टर है। जो होमोजाइगस अवस्था में टी और आर है वो होते हैं डोमिनेंट्स करेक्टर, यानी कैपिटल टी और कैपिटल आर है वो मैंने बताया कि डोमिनेंट करेक्टर हैं, जबकि रिसेसिव करेक्टर हैं वो है स्मॉल टी और स्मॉल are. अब हम बात करते हैं मोनोहाइब्रिड क्रॉस की, कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस है वो क्या होता है। जिस संकर में केवल एक जोड़ी एलील का प्रयोग किया जाता है, सिर्फ एक जोड़ी एलील का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि टी टी इस टाइप से जो एक जोड़ी एलील का जो प्रयोग किया जाता है उसे कहते हैं मोनोहाइब्रिड क्रॉस। में अब हम बात करते हैं mendal ke niyam की। मेंडल ने तीन प्रकार के जो नियम है वो दिए। लॉ ऑफ डोमिनेंसी यानी प्रभाविता का नियम, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन यानी पृथक्करण का नियम, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट यानी स्वतंत्र अफयू का जो नियम है वो इन्होंने दिया। जबकि जो ऊपर वाले जो दो हैं डोमिनेंट यानी प्रभावी और जो पृथक्करण के नियम है वो है मोनोहाइब्रिड क्रॉस पर आधारित, जबकि जो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का जो क्रॉस है वो है डाई हाइब्रिड जो क्रॉस है उस पर आधारित। अब हम पहले बात करते हैं मोनोहाइब्रिड क्रॉस की, एकल संकरण प्रयोग की, कि एक जोड़े जोड़ी कारक के लक्षणों की वंशागति का जो अध्ययन कहलाता है, एक जोड़ी कारक की वंशागति का अध्ययन है वो मोनोहाइब्रिड क्रॉस है वो कहलाते हैं। यहाँ हमने शुद्ध लंबा पौधा ले लिया यानी कैपिटल टी और कैपिटल टी शुद्ध बोना पौधा हमने लिया कि small T small T F one P D में क्रॉस करवाया तो कैपिटल टी और स्मॉल टी है वो हमें प्राप्त हुए, यानी कि सभी जो पादप है वो लंबे हमें प्राप्त हुए। फिर हमने इनका सेल्फ पॉलिनेशन है वो कराया। सेल्फ पॉलिनेशन करवाने के बाद हमें टी टी है वो प्राप्त हुए, जैसे कि कैपिटल टी और स्मॉल टी है उसका क्रॉस हमने कैपिटल टी और स्मॉल टी के साथ में है वो करवाया, जैसे टी कैपिटल टी और स्मॉल टी हमें प्राप्त हुआ तो इसके साथ इसी का क्रॉस कराया तो capital T small T multiple capital T और स्मॉल टी एक टेबल के माध्यम से हम प्राप्त करते हैं कि जो कैपिटल टी और स्मॉल टी, यहाँ भी कैपिटल टी और small T, T T T capital T और कैपिटल टी हमें प्राप्त हुआ। फिर जो ये ये टी है, यहाँ से टी टी और टी का क्रॉस करवाया तो कैपिटल टी और स्मॉल टी प्राप्त हुआ। जो नीचे वाली अब स्मॉल टी का कैपिटल टी के साथ में करवाया तो कैपिटल टी स्मॉल टी, और जबकि ये टी है स्मॉल टी और स्मॉल टी का करवाया तो कैपिटल स्मॉल टी और स्मॉल टी है वो प्राप्त हुई। यानी कि एफ वन जो पीढ़ी थी हमें उसका जीनोटाइप है वो प्राप्त हुआ वन अनुपात टू अनुपात वन, जबकि इसका फिनोटाइप है वो है तीन अनुपात वन, यानी कि जो तीन जो पौधे हैं वो तो हमें लंबे प्राप्त हुए, वन टू थ्री पौधे हमें लंबे प्राप्त हुए, जबकि एक जो पौधा है वो हमें बौना प्राप्त हुआ। जैसा कि मैंने आपको फिनोटाइप की जो डेफिनेशन है वो बताई कि इसके अंतर्गत जो लंबा बौना जो पौधा है उस टाइप से है वो हम बात करते हैं। इसके अंतर्गत जो इसकी जो बाह्य जो आकृति है वो टी टी है वो लंबी होती है, कैपिटल टी और जो स्मॉल टी है वो लंबी होती है, दोनों जो स्मॉल टी है वो होती है बोनी। तो एक हमें बौना प्राप्त हुआ, जबकि जो तीन है वो हमें प्राप्त हुए लंबे प्राप्त हुए। जिस इसका जो जीनोटाइप है वो आ जाएगा वन अनुपात टू अनुपात वन। ये था मोनोहाइब्रिड क्रॉस। अब हम बात करते हैं प्रभाविता का जो नियम है, mendal ke niyam की। अब हम बात करेंगे जो मेंडल का जो ये नियम है वो है मोनोहाइब्रिड क्रॉस पर आधारित लक्षणों का जो नियंत्रण है वो होता है जीन के द्वारा या कारक के द्वारा है वो इसका नियंत्रण होता है। जीन है वो जोड़े में पाए जाते हैं, एक ही लक्षण के दो विभिन्न कारक होते हैं। पौधे की जैसे कि पौधे की ऊंचाई लंबे व बौना पौधा है वो हमने लिया। जो कारक जो कारक लक्षणों को प्रदर्शित कर सकता है, करता है, उसे कहते हैं प्रभावी लक्षण यानी डोमिनेंट्स कहा जाता है। जो लक्षण को प्रदर्शित नहीं कर पाता उसे अप्रभावी कहा जाता है। एफ वन जो पीढ़ी थी उसमें केवल प्रभावी लक्षण है वो प्रकट हुआ, जबकि जो एफ टू पीढ़ी होगी उसमें अप्रभावी लक्षण है वो प्रकट होंगे। जैसे कि मनुष्य की जो काली आंख है।
का रंग नीली आंख पर है वो प्रभावी है। काली आंख के जो लोग हैं वो हमें अधिक देखने को मिलते हैं, यानी कि ये होंगे प्रभावी, जबकि जो नीली आंख वाले जो लोग हैं वो हमें कम देखने को मिलते हैं। इस कारण जो नीली आंख है वो हो गई अप्रभावी। तो मनुष्य की जो काली आंख का रंग है नीली आंख पर प्रभावी है। जो इसका प्रभाविता का जो नियम है इसका अपवाद है अपूर्ण प्रभाविता, इनकम्प्लीट डोमिनेंसी है वो है इस नियम का अपवाद। इसकी जो खोज है वो की कार्ल कोरेंस नामक जो वैज्ञानिक था उन्होंने की। किसके अंदर की? मीराबिलिस जालापा जो पौधा है उसके अंतर्गत इन्होंने इसकी खोज की। इसके अंतर्गत इन्होंने क्या लिया कि लाल पुष्प लिए और सफ़ेद पुष्प लिए, जिसमें का इन्होंने कैपिटल आर और स्मॉल are है उसके द्वारा रिप्रेजेंट किया, जिसमें एफ वन जो पीढ़ी थी उसमें जो कलर आया वो आ गया गुलाबी कलर। इस कारण है, यानी पिंक कलर आने के कारण है ये जो प्रभाविता का जो नियम है उसकी जो व्याख्या है ये नहीं कर पाया, इस कारण अपूर्ण प्रभाविता है वो इसे नाम दिया गया। एक जो इसका जो एग्जाम्पल प्रभाविता के नियम के दो अपवाद हैं, एक है अपूर्ण प्रभाविता, एक है सह प्रभाविता को डोमिनेंसी। ब्लड ग्रुप है मानव का ए बी ओ, रुधिर वर्गों का जो नियंत्रण है वो करती है जीन आई। जीन आई के है वो तीन अलील होते हैं, आई ए, आई बी और आई ओ, जिसमें आई ए और आई बी है वो प्रभावी है, आई ओ और आई ओ है वो अप्रभावी है। जब किसी कारक जीन के युग्म विकल्पी में कोई भी कारक प्रभावी या अप्रभावी न होकर मिश्रित रूप से प्रभाव डालता है, यानी इसके अंतर्गत बोला है कि ये प्रभावी भी नहीं है लेकिन फिर भी अगर प्रभावी व अप्रभावी दोनों अलील है वो स्वतंत्र रूप से है वो अपना प्रभाव है वो डालते हैं, उसे कहा जाता है सह प्रभाविता। इसके अंतर्गत क्या हुआ कि जो आई ए आई ओ मिलते हैं तो ए ब्लड ग्रुप बनता है, आई बी आई ओ मिलते हैं तो बी ग्रुप बनता है, आई ओ आई ओ मिलते हैं तो आई यानी ओ ब्लड ग्रुप मिलता है, लेकिन आई ए आई बी दोनों मिले तो ए बी जो ब्लड ग्रुप है वो बन गया। इस कारण है ये जो प्रभाविता के नियम का है वो अपवाद है। आई ए आई बी साथ साथ उपस्थित होकर भी ए बी ग्रुप बना रहे हैं।
इस कारण है ये प्रभाविता का जो नियम है उसका अपवाद है, वो इसे कहा गया है। वंशागति के अब हम दूसरे नियम की, आनुवंशिकता के दूसरे नियम की बात करते हैं। लॉ ऑफ सेग्रीगेशन को है वो prithak karand ka niyam, विसंयोजन का नियम और वंशागति का नियम है वो कहा जाता है। प्रभाविता का जो नियम था उसके दो अपवाद थे, अपूर्ण प्रभाविता और सह प्रभाविता। जबकि जो वंशागति का जो नियम है, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन का जो नियम है, इस नियम के कोई भी अपवाद है वो नहीं है। जब जीवों में युग्मक का निर्माण होता है तो लक्षण का प्रत्येक एलील अलग अलग युग्मकों में चला जाता है, अर्थात युग्मक होता है वही वह किसी भी लक्षण के लिए शुद्ध होता है। कोई भी लक्षण के लिए है वो युग्मक होगा, वो शुद्ध होगा। युग्मक होते हैं एस अगुणित होते हैं, एक ही प्रकार के युग्म विकल्पी जीन प्राप्त होते हैं, अतः प्रत्येक युग्मक शुद्ध होता है। इसे कहते हैं prithak karand ka niyam. बस इतनी सी बात है कि जो भी लक्षण होंगे वो शुद्ध होंगे। सिर्फ वंशा prithak karand ke niyam में बताया कि जो भी युग्मक होंगे वो शुद्ध होंगे, इसे कहते हैं। इसे युग्मकों की शुद्धता का नियम भी है वो कहते हैं। यह था हमारा वंशागति का जो आनुवंशिकता का दूसरा नियम, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। अब हम बात करते हैं swatantr apuhan का जो नियम था उसकी। swatantr apuhan का जो नियम है वो डाई हाइब्रिड जो क्रॉस है उस पर आधारित है। प्रभाविता का नियम और prithak karand ka niyam है वो मोनोहाइब्रिड क्रॉस पर आधारित है, जबकि swatantr apuhan का जो नियम है वो डाई हाइब्रिड जो क्रॉस है उस पर आधारित है। दो या दो से अधिक लक्षणों की वंशागति एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से होती है। इस नियम के अनुसार जब दो या दो से अधिक जोड़ी विपरीत लक्षणों वाले पौधों में क्रॉस करवाया जाता है तो समस्त पादपों की जो वंशागति है स्वतंत्र रूप से होती है। यानी दो या दो से अधिक जब जोड़ी विपरीत जो लक्षणों का जब क्रॉस करवाया जाता है तो उनकी जो वंशागति है यानी एक इधर जा सकता है, दूसरा जो है वो उधर जा सकता है। जो वंशागति होगी वो अलग-अलग होगी। तो हम कह सकते हैं कि एक लक्षण की वंशागति पर दूसरे लक्षण की उपस्थिति का कोई प्रभाव है वो नहीं पड़ता। लेकिन जो इसका अपवाद भी है वो है सहलग्नता। इसकी जो खोज है वो ड्रोसोफिला यानी फल मक्खी में टी एच मॉर्गन जो नामक वैज्ञानिक था उन्होंने की। अब हम एक किसी क्रॉस के द्वारा है वो समझते हैं।
मेंडल की धारणा थी कि गोल व झुर्रीदार व हरे लक्षण का जोड़ा है वो निश्चित होगा, लेकिन ऐसा है वो नहीं हो सकता। मेंडल ने लिए गोल यानी कैपिटल आर कैपिटल आर, पीला यानी कैपिटल वाई कैपिटल वाई, जबकि झुर्रीदार और हरा लिया small R small R small Y small Y, जिसमें क्रॉस कराया तो कैपिटल आर वाई और जो स्मॉल आर स्मॉल वाई जब क्रॉस करवाया तो आए capital R small R capital Y small Y. जब क्रॉस करवाया इन्होंने स्वपरागण करवाया तो capital R capital R small R small Y capital R small Y small Y small Y और इस टाइप से है वो, इस टाइप से है वो क्रॉस इन्होंने करवाया। स्मॉल जो capital R small R small Y capital R small Y small Y capital Y और स्मॉल आर कैपिटल आर और कैपिटल वाई का जब इन्होंने क्रॉस करवाया तो कोई भी जो लक्षण है वो एक दूसरे के है पर डिपेंडेड है, वो इन्हें नहीं मिले। कोई भी लक्षण है इस टाइप का जो कोर्स है वो ज़रूरी नहीं आया। ये लक्षण है वो एक दूसरे से अलग अलग है, वो इन्हें मिले। इस कारण इन्होंने स्वतंत्र अफयू का जो नियम है वो इन्हें नाम दिया। कैपिटल इस टाइप से है वो इन्होंने क्रॉस करवाया। पहले इसका सभी के साथ में क्रॉस करवाया तो ये इस लाइन में आए, जो इसका जो क्रॉस करवाया वो इस लाइन में आए। इस टाइप से इन्होंने है वो क्रॉस करवाया तो हमें जो फिनोटाइप है वो प्राप्त हुआ कि गोल पीले हमें प्राप्त हुए नौ, गोल हरे हमें प्राप्त हुए तीन, झुर्रीदार पीले हमें प्राप्त हुए तीन, झुर्रीदार जो हरे हैं वो प्राप्त हुए हमें एक। यानी बस हमें इतना सा याद रखना है कि जो स्वतंत्र जो अफयू का जो नियम था उसका जो फिनोटाइप होता है वो होगा नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक जो फिनोटाइप है वो होगा, जबकि इसका जो जीनोटाइप है वो होगा एक अनुपात दो अनुपात दो अनुपात चार अनुपात एक अनुपात दो अनुपात एक अनुपात दो। जो इसका फिनोटाइप है वो जीनोटाइप है। बस इतना सा हमें याद रखना है स्वतंत्र अफयू के नियम का। इस नियम के अनुसार प्रत्येक गुण स्वतंत्र होता है जो किसी के लक्षण के साथ अपना जोड़ा है वो बना सकता है। बस तीनों जो नियम है उस नियम में बस हमें इतना सा याद रखना है, जो मोनोहाइब्रिड क्रॉस था उसका जो जीनोटाइप है वो होगा एक अनुपात दो अनुपात एक और जो फिनोटाइप अनुपात है वो होगा तीन अनुपात एक, यानी कि प्रभाविता का नियम।
और पृथक्करण का जो नियम का जीनोटाइप फिनोटाइप ये हो गया, जीनोटाइप हुआ एक अनुपात दो अनुपात एक, जो फिनोटाइप है वो हो गया तीन अनुपात एक। दो नियम के ये जो जीनोटाइप फिनोटाइप है, जबकि जो स्वतंत्र जो अफयू का जो नियम है उसका जो जीनोटाइप फिनोटाइप है वो हो गया, जीनोटाइप तो हुआ, जो जीनोटाइप है वो हुआ एक अनुपात दो अनुपात एक अनुपात दो अनुपात दो अनुपात चार, एक अनुपात दो अनुपात एक अनुपात दो अनुपात एक। ये जीनोटाइप याद रखना है और फिनोटाइप है वो है वो याद रखना है, बस इतना सा याद रखना है। नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक। अब हम बात करेंगे sex determination की, लिंग निर्धारण की। जो मानव में गुणसूत्रों की संख्या हमें पता है छियालीस होती है, यानी कि तेईस जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं, जिसमें बाईस है वो ऑटोसोम्स होते हैं, जो कि यानी कि नर व मादा दोनों में है वो समान होते हैं, लेकिन जो तेईसवां जो लिंग गुणसूत्र है वो अलग होता है, नर के अंदर है ये जो गुणसूत्र है वो पाया जाता है एक्स वाई, जबकि मादा में पाया जाता है एक्स एक्स। तो हम बोलते हैं कि बाईस प्लस एक्स वाई का जब क्रॉस कराते हैं तो बाईस प्लस एक्स एक्स के साथ तो हमें नर व जो लड़की होगी या लड़का होगा उसका है वो हमें पता चलता है। तो हम बात करते हैं जो लड़का पैदा होगा तो एक्स माता से भी आ सकता है और पिता से भी आ सकता है, लेकिन जो वाई गुणसूत्र है वो डेफिनेटली है, जो पता है कि वाई गुणसूत्र है वो सिर्फ नर में होता है, तो यानी कि पिता में आएगा। जो जब लड़की पैदा होगी तो एक्स गुणसूत्र माता पिता दोनों में से आ सकता है, यानी एक माता से आ सकता है या फिर दोनों माता से आ सकते हैं। इस टाइप से जो लड़की होगी तो उसकी जो संभावना है वो भी पचास पचास परसेंट होगी एक्स गुणसूत्र की, और लड़का होगा तो भी एक्स गुणसूत्र के जो जो है वो होगी पचास पचास परसेंट, किसी के अंदर भी है वो आ सकती है। अब हम बात करते हैं genetic डिसऑर्डर की, कि genetic डिसऑर्डर यानी कि अनुवांशिकी विकार है वो क्या होता है। एक होता है हीमोफीलिया, जिसके अंतर्गत क्या होता है कि जो रक्त है वो बहता रहता है, ब्लड का थक्का है। इस रोग से जो पीड़ित व्यक्ति होते हैं उनके अंदर रक्त का जो थक्का है वो नहीं जमता है, इस कारण है इसे हीमोफीलिया है वो कहा गया है। एक है सिकल सेल एनीमिया। ये मैंने आपको जब आरबीसी पढ़ाई थी तो मैंने बताया था कि इसका जो आकार है वो हंसियाकार है वो हो जाता है।
एक रोग है वो है फिनाइल कीटोन्यूरिया, जिसमें फिलाइन फिनाइल एलेनिन है वो रुधिर व ऊतकों के एकत्रित होकर मूत्र के साथ है वो बाहर है वो निकल जाता है। इस कारण ये जो रोग है फिनाइल कीटोन्यूरिया है वो कहलाता है। ये तो हमने बात की कि genetic डिसऑर्डर की। अब क्रोमोसोम है उनके आधार पर भी है वो डिसऑर्डर है वो हो जाते हैं, विकार है वो आ जाते हैं। एक है डाउन सिंड्रोम यानी मंगोलिज्म जो बालक होते हैं, जिसके अंतर्गत जो इक्कीसवां जो गुणसूत्र है उसकी पुनरावृत्ति हो जाती है। डाउन सिंड्रोम के अंतर्गत इक्कीसवें जो गुणसूत्र है उसकी जो पुनरावृत्ति है वो हो जाती है। अब हम बात करते हैं क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम की कि क्लाइनफेल्टर जो सिंड्रोम है वो क्या होता है। ये होता है पुरुषों में, जिसके अंतर्गत सैंतालीस गुणसूत्र है वो होते हैं, एक लिंग गुणसूत्र होता है, अक्स बढ़ जाता है, इसके अंतर्गत एक लिंग गुणसूत्र होता है यानी कि एक अक्स बढ़ जाता है। एक्स वाई गुणसूत्र है वो पुरुष में पाए जाते हैं, लेकिन जो एक अक्स गुणसूत्र है वो एक्स्ट्रा आ जाता है, इस कारण इसे कहते हैं क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, जिसके कारण है वो महिलाओं जैसे गुण है वो पुरुष में दिखाई देते हैं। एक होता है टर्नर सिंड्रोम, जिसके ये होता है महिलाओं के अंदर, यानी एक गुणसूत्र इसके अंदर है वो कम पाया जाता है, यानी कि पैंतालीस गुणसूत्र है वो होते हैं एक्स ओ गुणसूत्र, यानी एक्स ओ गुणसूत्र पाया जाता है, यानी एक एक्स गुणसूत्र है वो नहीं पाया जाता। आज हमने बात की जो mendal ke niyam हैं उनके बारे में, genetic डिसऑर्डर के बारे में। अब हम दो क्वेश्चन करते हैं कि क्वेश्चन है वो किस टाइप से आते हैं कि एक शुद्ध लंबे पादप का संकरण बौने पादप से करवाया जाए तो कितने प्रतिशत जो पादप है वो लंबे प्राप्त होंगे, यानी शुद्ध लंबा पौधा और शुद्ध बौना पौधा, यानी कि कैपिटल टी और स्मॉल टी टी का करवाया तो सौ प्रतिशत पादप है वो हमें लंबे प्राप्त होंगे। यानी देखो कैपिटल टी और स्मॉल टी है, कैपिटल टी और स्मॉल टी है, capital T small T capital T small T, यानी सभी जो पादप है वो हमें प्राप्त हुए लंबे। जबकि जो अशुद्ध लंबे पादप का जो क्रॉस कराते हैं, शुद्ध लंबे पादप का क्रॉस करवाया तब तो हमें सभी लंबे प्राप्त हुए, लेकिन जब हम अशुद्ध लंबे पादप का जब क्रॉस करवाया जाएगा तो कितने प्रतिशत जो पादप है वो बौने प्राप्त होंगे। तो हमें अशुद्ध लंबा लेना है, तो अशुद्ध लंबा लेने के लिए कैपिटल टी और स्मॉल टी का जब क्रॉस करवाते हैं तो हमें लंबे प्राप्त होंगे पचास परसेंट और बौने पादप है वो प्राप्त होंगे पचास परसेंट।
बस इतना सा हमें है वो याद रखना है। तो मैंने आपको जो aanuvashikta है वो पढ़ा दी। कल हम पढ़ेंगे जैव विकास के बारे में, जैव विकास के बारे में। तो थैंक यू, धन्यवाद।